दिली न सिर में पिछले 24 घंदे से लगाता है अरश ओसन में ने आज पूरे दिन बारिश होने के ज़ताई सन्भावना दिल्ली से सटे हरियाना के गुरूग्राम में भारी बारिश से कई इलाकों में पानी भरा गुरूग्राम एक्सपेस वेबर 15 किलोमेटर लंबा जाम लगा गुरूग्राम में भारी बरसात और ट्राफिक जाम को देखते हुए डिजास्टर मैनेजमेंट के अडवाईजरी आज कॉर्परेट ऑफिस और सभी निजे स्कूल कॉलजों में छुट्टी दी गई भारी बारिश की वज़ा से नॉड़ा के सेक्टर 14 ए इलाके में लगा लंबा ट्राफिक जाम घंटों फसे रहे लो गाज़बाद में आज कछा एक से लेके आठ तक के सबी स्कूल बंद रहेंगे भारी बारिश को देखते हुए फैसला यूपी के फिरोजबाद में भी भारी बारिश से लोग हुए बेहाल सडकोप और नालों में भरा पानी कई गाडिया दूबी फिरोजबाद में बारिश की वज़े से गिरा एक पुराना मकान एक बच्चे की मौश साथ लोगों को रस्क्यू किया गया कासगंज में भारी बारिश को देखते हुए प्रशासन का फैसला जिले में दो दिन तक बंद रहेंगे सबी शेक्शन्स था आगरा में आज भारी बारिश की चितावनी स्कूलों को दो दिन के लिए बंद किया गया पिएफाई का केरल में 12 घंटे के बंद का एलान सुबा 6 बजे से लेके शाम को 6 बजे तक रहेगा बत टेरर फंडिंग मामले में एनाईये और एडी का पिएफाई का बड़ा आक्शन 15 राज्यों के 202 ठिकानों पर मारी दे एनाईये ने देश्बर में पिएफाई के 106 मेंबर को किया गिरफतार एनाईये डीजी की निगरानी में चला ओपरेशन चे कंट्रोल रूम के जरे रखी गई निगरानी नाईये का दावार रेट के दौरान पिएफाई के दफ्तरों से मिले कई संदिक्द दस्तावे धारदार हत्यार और एलेक्ट्रोनिक डिवाइस भी भरामत हुए नभी मुंबई में पिएफाई दफ्तर पर एनाईये की रेड पांच बड़े बोरों में जब्त सामान लेकर गई एनाईये एईडी के आक्शन पर केंद्री ग्रीमंत्रिया में श्याहने की बैटक्षापे मारी को लेकर सारी डिटेल ली पिएफाई पर एक्शन को लेकर बोले राहूल गांदी सामपरदाइक तके मामले में जीरो टॉलरेंस होना चाहिए पसमानदा मुस्लिम महाज के पिएफाई को बैंड करने की मांग दोहराई कहा पिएफाई इसलाम के नाम पर देश को गुमरह कर रहा है पसपंदा मुस्लिम महास का आरो पिएफाई के कई मेंबर बैंड संगठन के सिमी से जुड़े होए हैं और एनाए की कारवाई को नोने समर्थन किया पिरास सिंग ने पिएफाई को बताया आतंकी संगठन कहा 2047 तक मुस्लिम राश्ट्र की बात करता है पिएफाई केंद्र मंत्री रामदा सठावले ने पिएफाई को आतंक की संगठन बताया कहा देश में आतंक फैलाने की कोशिश करने वालों पर आक्शन सरूरी केंद्र ग्रह मंत्री अमिशा का आज से मिशन बिहाद शुरू दो दिन की यात्रा में करेंगे सिमाचल और पुरियाना पुर्णिया और किशन गंज का दौरा अमिशा आज पुर्णिया के रंगभूमी मैदान में करेंगे विशाल रैली दोपहर बारा बज़े होगी जन भावना महासभाग अमिशा पुर्णिया के बाद जाएंगे किशन गंज शाम को चार बज़े बिहार बिज़ेपी के सांसत विधायक और वरिश निताऊंसे करेंगे मुलाकार अमिशा बिहार बीजेपी कोर्ट कमिटी के साथ करेंगे बैठक शाम पांच बजे माता गुजरी विश्विद्याले में होगी बैठक अमिशा 24 सितंबर की सुबा साड़े नौ बजे किशिन गज के सुभाश पली काली माता मंदिर में पूजा करेंगे और साड़े दस बजे SSB कैंपस का दोरा करेंगे अमिशा दोपहर में BSF के अधिकारियों के साथ करेंगे बैठक और साड़े तीन बजे माता गुजरी विश्विद्याले में आजादी के अमरित महुद्सव पर आयो जुदकारी करम शिर्कत करेंगे अमिशा के बिहार दोरे से विपक्ष में हडकाम तेजस्वी आदव ने लगाया बिहार का महुल खराब करने और इजादे से दौर करा करेंगे यरोप कई विकास परिजनाओं की आधारशिला रखेंगे और उधाटन करेंगे यूइन सुरक्षा परिशत में जशंकर ने लगाए चीन की क्लास का कि जब दुनिया के सबसे खतरनाक आतंगवादियों पर बैन की बात आती है तो कुछ देश दंड मुक्ती का सुरक्षा कबच देते हैं अशोग गैलोत ने राहूल गांधी से की कोची में मुलाकात एक साथ अध्यक्ष और सीम के पद की जिद छोड़ने के मिले संके राहूल गांधी ने एक व्यक्ती एक पद के नियम का समर्थन की आशोग गैलोत को दिया इशारा कॉंग्रेस अध्यक्ष पद को लेकर बोले राहूल गांधी मैं अपने रुख पर कायम हूँ राहूल गांधी ने कहा कि कॉंग्रेस अध्यक्ष पद एक संगठन का नहीं है विचार धारा का है कॉंग्रेस ने अध्यक्ष पद चुनाफ के लिए जारी किया नोटिफिकेशन 24 से 30 सितंबर तक ना मांग कर केरल के त्रिशूर से राहूल गांधी का पीए मोधी पर निशाना कहा कि उनका कहा एक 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 शब देश को बाटने वाला ओल इंडिया इमाम और्गनाइजेशन के इमाम उमर एहमद इल्यासी के से मिले रस्स चीफ मोहन भागवत दोनों में घंटों भर बात शीत हुद इमाम इल्यासी ने मोहन भागवत को बताया राश्टर पिता कहा कि हमारा पूजा करने का तरीका अलग पर डियने एक शिवाजी पार्क में दशेरा रैली को लेकर बीमसी का उद्धव और शिंदे दोनों गुट को धटका किसी को नहीं मिली परमिशन 24 सितंबर को जनाकुरोष आंदोलन को लीड करेंगे आदित ठाकरे विदांत फॉक्सकॉन समी कंड़क्टर प्लांट को गुजराज शिफ्ट करने का करेंगे विरोध कर रहा था स्टोर रूम में लगे ताले को तोड़कर दूसरा ताला तक लगाया धिहार की मुजफरपुर में पुलिस ने कच्रे लदे एक ट्रक से विदेशी शिराप की खेप को किया जब्त ट्रक के तहखाने में छुपा कर रखा रखा शिराप उत्राखन के उधम सिंग नगर में गौर धर्म की नाबालिक लड़की को बहला पुसला कर भगाने वाले फरार आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार किया नाबालिक लड़की बरामत मौलाना ने आरोपों से इंकार किया कहा फास्ट्रेक कोट के फैसले की खिलाफ हाई कोट का करेगा रोग यूपी के लखिमपूर खीरे में अपनी मांगों को लेकर टावर पर चणा यूवक 6 घंटे की मशकत के बाद उतरा सतेंद्र जैन से जुड़ी एडी की याचिका पर अदालत ने फैसला सुरक्षित रखा एडी ने जमानत याचिका दूसरी यादालत में ट्रांसफर करने की मांग की उमिश कोले की हत्या के मामले में आरोपेश चैम एहमद को एक अक्तूबर तक इनाई की रासे दे भीजा गया चितोडगर विसफोटक बरामदगी मामले में एनाई ए ने ग्यारा आरोपेश के खिलाफ चार्श शीरता की दिली के एलजी ने गेस ट्रीचर्स के मामले में आंतरिक जाँच के आदिश दिये पद्रिनात के दारना धाम को लेकर पीम मोदीनी की समीक्षा बैठाक उन निर्मान कारे को लिया जैसा यूकरेन का दावार रूस ने जापोर्जिया के रिहाइशी इलाके पर किया मिसाइल अटेक एक नागरी के मौत पांच खायल जापोर्जिया के रिहाइशी इलाके पर गिरी नौरूसी मिसाइल कई मकान तबा रूसी विदेश मंत्री सरगई लावारोप का सुरक्षा परिशद पर बड़ा वयान यूकरेन यूद्ध को बताया पस्ची में देश बनाम रूस की लड़ाई यहूं कि निर्यात पर पावंदी का बचाओं किया, पावंदी को बताया अस्थाई. नए टेलीकॉम बिल का ड्राफ्ट पेश, इंटरनेट आधारेत सेवाओं को रेगूलीट करने का फोकस. अर्बिया ने लक्ष्मी कोपरिटी बैंक का लाइसेंस रद्द किया, जमा करता पांच लाख रुपे की राशिका कर सकते हैं दावाँ. आर्बिया ने बैंक में पुंजी की कमी और आमधनी की संभावना नहीं होने का दिया हवाला 99 फीसिदी से ज्यादा ग्राहर को को पूरा पैसा वापस मिलने का दिया भरोसा. सीरीज में एक शूने से आगे है उस्ट्रेलिया, सीरीज बेचाने के लिए भारत को जीत जरूरी. भारत के तेज गेंदबाज मोहमबर शमी कोरोना से अब तक फिट नहीं, शरीड में तेज दर्द बरकरार, अब सोमवार को होगा कोरोना टेस्ट. फर्वरी मार्च में शुरू होगा महिला आएपियल, पाकिस्तान ने दूसरे T20 में इंग्लेंड से लिया, बदला इंग्लेंड को 10 विकेट से शिकस्त दी. इंग्लेंड को मिली दो वर्ल्टेस्ट चेंपियंशिप के फाइनल की मेजबानी, 2023 का फाइनल दा ओवर में होगा, लॉड्स में होगा, 2025 का फाइनल. पुर्ख पाकिस्तानी क्रिकेटर शाहिद अफ्रीदी ने 17 साल बाद मानी गलती इंग्लेंड के खिलाव 2005 में फैसलावाट टेस्ट में फिच से कीती चेर चार. सुप्रिम कोट ने इंडियन ओलंपिक एस्सोसियेशन की चुनाव को ले कर दिये निर्देई जस्टेस एल नागेश्वर राओ को दी जिम्मेदारी दिसम्बर 2022 तक कराएं चुनावाट. टेनिस स्टार रोजर फेडर ने तैकिया नया लक्ष्य सन्यास के बाद शुरू होगी कोचिंग सुजरलेंड से नए टेनिस स्टार की खोश करेंगे. मादुरी दिक्षित का दावा नब्बे के दशक की हिरोईन जीवन में आगे बढ़ गई हीरो को आज भी नाचुगाने की सर्व. मादुरी दिक्षित की फिल्म मादा मार का ट्रेलर लांच हुआ रंगिला मारा नाच की धुन पर नाची मादुरी 6 अक्टूबर को रिलीज होगी फिल्म. ब्रहमास्तर के स्वीक्वल पर बोले निर्देश कयान मुखर जी कहा पाथ 2 में देव का नाठकिय संघर्ष काफी डाक और दिल्चस्प होने वाला है कमल हसान ने फिल्म इंजियन 2 के बचे हिस्से को शूटिंग करने की शुरुआत की कागल, काजल अगरवाल, सधार्थ और रकुल प्रेश सिंग की होगी हैं भूमिका सुनाक्षी सिंहा और हुमक रेशी की फिल्म डबल एक्सल का टीजर रिलीज बॉडी शेमिंग करने वालों की क्लास लगाती हुई नजर आएंगी सुनाक्षी और हुमक